जैसे कि आज हम आपको ऐसे तेल के बारे में बताने जा रहे हैं जो सबसे ज़्यादा उपयोग में लाया जाता है जैसे कि साटिका की समस्या में अगर किसी के गाठ में किसी भी परकार की कोई समस्या रहती है उठने में बैठने में पैर के गाठों में या फिर जोडों में किसी भी परकार का दर्द रहता है हड्डियों से संबंदित अगर कोई समस्या रहता है दर्द रहता है हड्डियों में तब ये तेल उपयोग किया जाता है और जैसे कि इस तेल का उपयोग फाइल एरिया की समस उसमें भी इस तेल का उप्योग किया जाता है या फिर किसी के कमर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है या फिर कमर में मोच आ जाता है चोट लग जाता है हड्डियों में किसी परकार का दर्द रहता है तो ये हड्डियों के दर्द को भी ठेक करता है मासपेसियों में किसी परकार का दर्द रहता या फिर मास बेसियों से रिलेटेड अगर कोई उसे समस्या रहता है उसमें भी इसका उपयोग किया जाता है हाथ हुआ पैरों में जलन रहता है तो इसमें भी इस तेल का उपयोग किया जाता है और जैसे कि जुन-जुनी की समस्या रहता है आप देख ये बार प्लाई करना होता है इसका कोई साइड इफेक्ट होता है कि नहीं होता है कौन इसको यूज़ कर सकता है को भी यूज़ कर सकता है या फिर कौन सी दिक्कत, कौन सी समस्या में हम इस तेल का उपयोग कर सकते हैं, इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जनकारी देंगे, जैसे कि अगर किसी के घुटनों में दर्द की समस्या रहती है, ये दर्द 5 साल, 7 साल, 10 साल से पुराना दर्द आपके जोडों में, पैर के गाठों में, हड्डियों में ये दर्द लगातार कांटीनू बना रहता है, आपको उठने में बैटने में काफी ज़्यादा दिक्कत और परिसानी का सामना करना पड़ता है, तब आप इस समस्या को ठीक करने के लिए ये तेल अपलाई कर सकते हैं, अगर आपके जो जॉइंट पैन की समस्या में, अगर किसी के जॉइंट में किसी भी परकार का कोई दर्द है, तो उस दर्द को ये जड़ से ठीक करने का काम करता है, और जैसे कि इस तेल का उप्योग मसल्स पैन की समस्या में इस तेल का उप्योग किया जाता है, जैसे कि आपने देखा या फिर गिरेपरे का चोठो आगर उसने कभी गिर गया है गिरने की और जैसे उसके हड्डियों में काफी जादा दर्दी की सम्म STEVE KI लंबे समय से लंगातार इंटीडू बना करता है इस तेल का उपयोग गाठों से संबंधित जैसे कि आपने देखा होगा आज कल गाठों से संबंधित समस्या बहुत ज्यादा है लोगों को उठने में बैठने में काफी ज्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता है वो बहुत सारे दवाईयां बहुत सारे तेल लगा तब आप ये तेल अप्लाई कर सकते हैं ये तेल आप अपने हाथ में लेके हलके हाथ से अप्लाई करना होता है और जैसे कि अगर किसी के गाठों से संबंदित अगर कोई समस्या या फिर गाठों में अपने देखा होगा पेन रहता है जोडों में दर्द रहता है या फिर मसल जाइन्ट पेंट की समस्या में या फिर अगर किसी के मास्पेसियों में सूजन रहता है दर्द रहता है तो इन सारी समस्याओं अगर रहता है तो उसमें ये तेल डॉक्टर के दौरा लगाने के लिए दिया जाता है ये तेल आप हलके हाथ से मालिस करने के लिए डॉक्टर के से मिल जाएगा और ये तेल आप आनलाइन भी खरीद सकते हैं इसके अलावा यद आपको और कोई दिक्कत और कोई समझता है तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से आप अपनी दिक्कत परेसानी बताएं उसके बाद में कोई भी मेडिसिन कोई भी दवा आप उ परजी से उपियोग ना करें